हेलो, अभी इस video में बिल्कुल आसान तरीके से step by step one forty eight centimetre को feet इंच में कैसे कन्वर्ट करें ये समझेंगे। जो सबसे आसान तरीका मैं समझ पाया हूँ वो आपके साथ शेयर करूँगा। देखिए किसको कन्वर्ट करना है, सेंटीमीटर को। तो एक सेंटीमीटर जिसको कन्वर्ट करना है उसका एक का वैल्यू किसमें पता कर लो। देखिए सेंटीमीटर को पहले हम इंच में कन्वर्ट करेंगे, उसके बाद feet में कन्वर्ट करना हमारे लिए आसान हो जाएगा। सेंटीमीटर को feet में कन्वर्ट करें फिर इंच में कन्वर्ट करें तो वो थोड़ा मुश्किल रहता है, उसमें कैलकुलेशन ज़्यादा करनी पड़ती है। इसमें आपको केवल एक बार ही कैलकुलेशन करनी है, कैसे करनी है वो भी हम समझ लेंगे। तो एक जो सेंटीमीटर है वो रहता है आपका one by two point five four inches. तो करना क्या है, बिल्कुल सिंपल है, ये आपका रिलेशन है। तो यहाँ पे वन फोर्टी एट सेंटीमीटर को कन्वर्ट करना है। तो देखिए इसको हम यदि मल्टीप्लाई कर देते हैं किससे, 148 से, तो यहाँ वन मल्टीप्लाई फोर्टी एट कितना आ जाएगा, 48 सेंटीमीटर आ जाएगा। यहाँ वन मल्टीप्लाई one forty eight, one forty eight आ जाएगा। नीचे डिवाइड में कितना 2.54 है और इस साइड आपका ये क्या है, इंच वैल्यू है। तो इस प्रकार से सेंटीमीटर से है जो ये इंच में कन्वर्ट हो गया। ओके, आसान है। अब जैसे हम इसमें डिवाइड करते हैं तो हमें कितना मिलता है, ये हमें मिल जाएगा fifty eight point two six seven seven inches. अब देखिए ये inches वैल्यू है, ऐसे समझिए ये inches वैल्यू है, इसको हमें किस में कन्वर्ट करना है, feet में कन्वर्ट करना है। ठीक है, तो आप जानते हैं एक इंच बराबर कितना, एक इंच बराबर कितना रहता है, वन बाई ट्वेल्व feet रहता है। तो यानी हम अब देखिए यहाँ भी मैं एक ट्रिक बताऊंगा, इसको कैसे लिख सकते हैं, इसको ऐसे लिख सकते हैं, इसको ऐसे लिख सकते हैं क्या, बारह गुणा चार, देखिए अट्ठावन को क्या लिख सकते हैं, अड़तालीस प्लस दस ऐसे लिख सकते हैं। इसमें बारह का डिवाइड करेंगे, इसको देखिए इंच में रहने देते हैं, इसमें बारह का डिवाइड करेंगे ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, feet में। तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ क्या, बारह गुणा चार प्लस सॉरी दस पॉइंट दो छः सात सात इंच। अब इसमें ये किसमें इंच में, इसमें यदि हम बारह का डिवाइड करेंगे तो ये किसमें आ गया, feet में आ गया। तो यहाँ कितना आ गया, चार feet दस पॉइंट दो छः सात सात inches. और इसको हम अप्रोक्सीमेट कितना लिख सकते हैं, इस ऐसा लिख सकते हैं चार feet दस पॉइंट दो छः आठ inches. ऐसा कैसे लिखा मैंने, ऐसा मैंने इसीलिए लिख दिया, यदि ये संख्या क्या हो, पाँच से बड़ी हो, तो हम जब यहाँ से छोड़ेंगे तो आगे में प्लस वन करके लिखते हैं, ये बात आपको मालूम होनी चाहिए। ओके, तो इस प्रकार से हमने अपना 148 सेंटीमीटर को फीट इंच में कन्वर्ट करना सीखा।